White discharge pregnancy में क्या होता है, क्यों आता है, इससे क्या क्या पता चलता है, किस बात का संकेत होता है एंड इससे बच्चे को क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं। हेलो my beautiful family, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से हाजिर हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल वीडियो लेकर। सो, आज के इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है कि प्रेगनेंसी में आपको भी safed pani आने की दिक्कत हो रही होगी। तो क्या होता है कि safed pani जब महिलाओं को आता है तो वो बहुत घबरा जाती हैं। उनके मन में सिर्फ एक ही बात चलने लगती है कि उनके घर में जो बच्चा पल रहा है तो ऐसा नहीं इस बच्चे को कोई इससे दिक्कत हो। खासकर वो महिलाएं जो पहली बार माँ बन रही होती हैं वो ज़्यादा डर जाती हैं इन चीज़ों को लेकर, क्योंकि उनको नॉलेज तो होती नहीं है और कई घरों में कोई बताने वाला भी नहीं होता है, जिस वजह से वो इन चीज़ों को लेके ना काफ़ी ज़्यादा डर जाती हैं। तो फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। आज के इस वीडियो में मैं टोटली आपको सब कुछ बताने वाली हूँ कि white discharge pregnancy में क्या होता है, क्यों आता है, इससे क्या क्या पता चलता है, किस बात का संकेत होता है एंड इससे बच्चे को क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं। सब कुछ क्लियर करूंगी, सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दूंगी इस वीडियो में। तो टोटली ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है छोटी सी, जो आप कभी पूरी नहीं करते हो, कि आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, ठीक है। एक एक बात अच्छे से समझनी है और कोई भी डाउट अगर रह जाता है तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी, ठीक है। और इसी तरीके के हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए एक छोटा सा काम और कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। जो नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको हिट करके बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा अपनी फ्रेंड्स फैमिली में जो महिलाएं प्रेग्नेंट है। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज का वीडियो। तो सबसे पहले जानते हैं कि white discharge क्या होता है। तो फ्रेंड्स, white discharge का आपकी प्रेगनेंसी में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। कैसे? White discharge पूरे नौ महीने तक आपके प्राइवेट पार्ट एरिया को क्लीन करता है और बाहरी इन्फेक्शन से बचाता है और साथ में ही पूरे नौ महीने तक आपके गर्भ में बच्चे को सुरक्षित रखता है, क्योंकि जो भी आपके प्राइवेट पार्ट में बैक्टीरिया होते हैं, इन्फेक्शन पनप रहा होता है, वो प्राइवेट पार्ट के रास्ते white discharge के जरिए बाहर निकल जाता है। और गर्भ में जो आपका बच्चा होता है उसको पूरे नौ महीने तक बाहरी बैक्टीरिया इन्फेक्शन से भी प्रोटेक्ट करता है। फ्रेंड्स, white discharge क्या होता है कि लास्ट के मंथ में आपको कुछ ज़्यादा ही होने लगता है। स्टार्टिंग मंथ में इतना नहीं होता, स्टार्टिंग मंथ में इसकी जो कंसिस्टेंसी होती है वो थोड़ी सी पतली होती है, लेकिन धीरे धीरे लास्ट मंथ तक जब आप पहुंचते हैं, सेवन एट नाइन मंथ तक पहुंचते हैं, तो जो आपका white discharge होता है वो धीरे धीरे गाढ़ा होने लगता है। ये सफ़ेद रंग का है, गाढ़ा है और इसमें कोई भी स्मेल नहीं है, तो इसको बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मल माना जाता है। इसमें फिर आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, सेकंड चीज़ जानते हैं आपकी ये जो white discharge होता है वो आखिर क्यों होता है प्रेगनेंसी में? तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के टाइम पे क्या होता है कि आपके शरीर में एस्ट्रोजन हार्मोन्स का लेवल बढ़ता है, जिस वजह से white discharge भी ज़्यादा मात्रा में बनने लगता है। और फिर जैसे ही आपका बच्चा गर्भ में डेवलप होता है, बच्चे का वजन बढ़ता है, ग्रोथ होती है, तो बच्चे का जो वजन का प्रेशर होता है वो आपके यूटेरस पर पड़ने लगता है और white discharge फिर ज़्यादा क्वांटिटी में आपको होने लगता है। इसके बाद अगली चीज़, क्या इससे बच्चे को कोई नुकसान हो सकता है? तो फ्रेंड, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इससे गर्भ में बच्चे को कोई भी नुकसान नहीं होता है। ये गर्भ में बच्चे को पूरे 9 महीने तक बाहरी बैक्टीरिया और इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करता है, तो इससे गर्भ में बच्चे को कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, एक कंडीशन में बच्चे को दिक्कत हो सकती है। जो ये white discharge है ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हो रहा है, इसमें स्मेल आ रही है गंदी और साथ में इसमें स्पॉटिंग भी नज़र आ रही है, मतलब ब्लड भी नज़र आ रहा है, तो इस सिचुएशन में फिर बच्चे को दिक्कत हो सकती है। तो ऐसा कुछ नज़र आता है आपको तो आपको अपने तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, जिससे कि गर्भ में बच्चे को कोई भी दिक्कत ना हो पाए। कई सिचुएशन में क्या होता है फ्रेंड, जो ये white discharge होता है वो इन्फेक्शन की वजह से भी होता है। जब आपके प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन पनपता है तो जिस वजह से white discharge ज़्यादा मात्रा में होने लगता है, और जब प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन होता है तो गर्भ में बच्चे को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए सबसे पहली चीज़ तो आपको white discharge से बचने के लिए इन्फेक्शन से बचना पड़ेगा, क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम पे जो प्राइवेट पार्ट से जुड़े हुए इन्फेक्शन होते हैं, जैसे कि यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, या आपको फंगल इन्फेक्शन की दिक्कत है, खुजली बहुत ज़्यादा है प्राइवेट पार्ट में, तो इन चीज़ों से बचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे कि घर में आप अपने बच्चे को बिल्कुल पूरे 9 महीने तक सुरक्षित रख पाएँ। तो उसके लिए सबसे पहले आपको कुछ ऐसे टिप्स अपनाने हैं जिससे कि आप प्राइवेट पार्ट के इन्फेक्शन से भी बच पाएँ और white discharge से भी बच पाएँ। पहली चीज़ तो आपको कॉटन के अंडरगारमेंट्स ही पहनने चाहिए जो लूज होने चाहिए, एकदम फिटिंग वाले अंडरगारमेंट्स आपको नहीं पहनने हैं। दूसरी चीज़ है, आपको अपने प्राइवेट पार्ट एरिया को क्लीन रखना है, हाइजीन मेंटेन करके रखना है। Time to time private part को आपको जैसे यूरिन पास करने के बाद वॉश करना है, और स्पेशली जब आप प्रेगनेंसी में रिलेशन रखती हैं तब उसके बाद आपको अपने प्राइवेट पार्ट को अच्छे तरीके से क्लीन करना चाहिए, क्योंकि उस टाइम ज़्यादा इन्फेक्शन पनपने के चांसेस होते हैं। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद कभी भी आपको लग रहा है कि प्राइवेट पार्ट में बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है और आपको लाल लाल चकत्ते हो गए हैं, फुंसी टाइप की हो रही हैं, तो फिर आपको ऐसे में बिना इग्नोर किए हुए डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि ये प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन होने के लक्षण होते हैं जो बहुत ज़्यादा खतरनाक आगे चल के हो सकते हैं। जैसे कि आप यूरिन पास करते हो तो पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है, यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क आता है, जलन हो रही है आपको, तो ये यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के लक्षण होते हैं। तो ऐसा कुछ भी नज़र आए तो आप जाके तुरंत डॉक्टर से मिलें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
ठीक है, बाकी आपका white discharge नॉर्मल आ रहा है, कोई स्मेल नहीं है, वाइट रंग का है, तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये प्रेगनेंसी में ज़रूरी है आपके लिए और आपके बच्चे के लिए भी, क्योंकि ये आपके प्राइवेट पार्ट को क्लीन रखता है एंड बच्चे को भी पूरे नौ महीने तक बाहरी इन्फेक्शन एंड बैक्टीरिया से बचाता है। सो, कैसे लगा आपको ये वीडियो, प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा कमेंट्स में एंड इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। सो, इसी तरीके के हेल्पफुल वीडियो डेली देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पर क्लिक जरूर कीजिए। तो चलिए फिर मिलती हूँ आप सबसे अब कल के वीडियो में, तब तक अपना ऐसे ही ध्यान रखिए। Bye bye and thank you so much.